अस्सलाम वालेकुम everyone, this is Jia and I welcome you all to my channel Kitchen Stories by Jia Sohaib. आज हम लोग बहुत ही अच्छी ऐसी रेसिपी बनाएंगे जो नॉर्मली हम लोग रेस्टोरेंट्स में जाके ऑर्डर करते हैं। अगर वो चीज़ घर में बन जाए तो क्या बुरा है। तो ट्राई करेंगे हम आज Chicken Buffalo Wings बनाने के लिए। इसके लिए जो चीज़ें हैं, जो हमें इंग्रेडिएंट्स चाहिए, वो मैं आपको वन बाय वन बहुत अच्छी तरीके से बताऊंगी ताकि कोई भी स्टेप मिस नहीं हो। इसके लिए आपको बहुत गौर से शुरू से लेकर एंड तक वीडियो को देखना है ताकि कोई भी स्टेप आपसे मिस ना हो और जिस तरह की विंग्स आप चाहते हैं वो आप ख़ुद बना सकें। तो स्टार्ट करते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। वन के जी आपने विंग्स ली हैं, टू टेबल स्पून हमने कॉर्नफ्लोर लिया है। आप राइस फ्लोर भी ले सकते हैं और कॉर्नफ्लोर ये ऑप्शनल है। इसमें आपने वन टेबल स्पून लिए हैं चिली फ्लेक्स और one tablespoon red chilli powder. साथ में इसमें हम ऐड करेंगे one tablespoon salt and one tablespoon black pepper, काले मिर्चें, फोर टेबल स्पून मैदा और two tablespoon ginger garlic paste. इस टाइम पे हम मैरिनेशन करेंगे। विंग्स में हम ऐड कर देंगे ginger garlic paste. Ginger garlic paste हम ऐड करने के बाद हमारे जितने दूसरे मसाले हैं उन सबको हम ऐड करेंगे। ऐड करने के बाद हम इसको बहुत अच्छी तरीके से मिक्स करेंगे। मिक्स करने के बाद हम इसको मैरिनेट करके रखेंगे। अभी मैंने इसमें कॉर्नफ्लोर ऐड किया, फिर मैंने इसमें मैदा ऐड किया। मैदा ऐड करने के बाद जो रिमेनिंग मेरे स्पाइसेस थे मैं वो ऐड करूँगी। रेड चिली पाउडर और चिली फ्लेक्स मैंने ऐड की। इसके बाद मैंने इसको अच्छी तरीके से मिक्स कर लिया। मिक्स करने के बाद इसकी जो लुक है वो इस तरीके की है। इसको आप मैरिनेट करके रख देंगे मिनिमम फोर आवर्स के लिए और मैक्सिमम आप ओवरनाइट भी रख सकते हैं। लेकिन ये फ़ौरन नहीं बनाने, इससे मैरिनेशन जो है वो इसके अंदर नहीं, जो मैरिनेशन होती है ना उसका टेस्ट अंदर तक ऐड हो जाता है मीट में। तो अगर आप बहुत जल्दी बना लेंगे तो उसका कोई फ़ायदा नहीं होगा, टेस्ट अच्छा नहीं होगा। तो मिनिमम आपको चाहिए कि आप फोर टू सिक्स आवर्स रखें और मैक्सिमम आप ओवरनाइट रख लें। कोशिश करें कि इसमें कोई ऐसी चीज़ ना डालें, कोई सोडा ऐड ना करें, कोई ऐसी चीज़ आप ऐड ना करें जिसकी वजह से इसका टेस्ट जो है वो चेंज हो जाए। आपने जिस तरीके से मैंने आपको चीज़ें बताई हैं, जो आपको मैं मेथड बता रही हूँ, आपने वही फॉलो करना है तो एग्जैक्ट वही चीज़ बनेगी जो रेस्टोरेंट्स में मिलती है। फोर आवर्स हो चुके थे, मैंने मैरिनेट कर लिया था इसको। मैं इसको अफ्तारी के लिए बना रही थी। मैरिनेशन के बाद हम इसको फ्राई करेंगे। पैन में मैं ऑयल को गर्म कर रही हूँ। ऑयल के टाइम पे आपने ये चीज़ ख़याल में रखनी है कि ऑयल बहुत ज़्यादा गर्म नहीं होना चाहिए, क्योंकि हमने कोई भी ऐसी चीज़ यूज़ नहीं की, कोई भी हमने मीट टेंडराइज़र यूज़ नहीं किया जिसकी वजह से वो बहुत जल्दी फ्राई हो जाएगा। हमने इसको एक्चुअल ही रखा है, जिस तरीके का टेक्सचर है मीट का, हमने उसको उतना ही टाइम देना है चिकन को फ्राई होने के लिए।
ऑयल में भी आप देख रहे हैं बबल्स आ रही हैं। इस टाइम पे आपने फ्लेम जो है वो लो टू मीडियम रखनी है, लेकिन आप जैसे ही विंग्स ऐड करेंगे, जब सारी विंग्स इसमें ऐड हो जाएंगी तो आप जो इसकी आंच है, जो फ्लेम है वो इतनी कर देंगे जैसे कि आप चावलों को दम लगाते हैं, बिल्कुल लो वाली फ्लेम कर देंगे। इस टाइम पे मैं विंग्स को ऐड कर रही हूँ। कोशिश आपने ये करना है कि आप विंग्स बनाएं, चिकन बनाएं या कोई भी फ्राइड आइटम बनाया करें तो जो पैन है जिसमें आप बना रहे हैं वो ओवर क्राउडेड ना हो। इस तरह चीज़ें अच्छी तरीके से फ्राई नहीं होती, कच्ची रह जाती हैं। जो हर चीज़ है, जो हर पीस है चिकन का, मीट का, विंग्स का, जो भी आप बना रहे हैं, उसको अपनी प्लेस चाहिए होती है सेटल होने के लिए। इसको मैंने है इसको मैंने थोड़ा सा डीप फ्राई किया है। अब ऐसा है कि मैंने इसको थर्टी मिनट्स के लिए फ्राई करना है। थर्टी मिनट्स के लिए फ्राई होगा तो इसके लिए आपने सिंपल एक फार्मूला रखना है कि एक साइड आप फिफ्टीन मिनट्स फ्राई करेंगे और दूसरी साइड आप फिफ्टीन मिनट्स फ्राई करेंगे, तो विंग्स जो हैं वो आपकी अच्छी तरीके से गल जाएंगी। अभी ये आपके पास जो इसकी लुक शो हो रही है, अभी ये अच्छी तरीके से फ्राई हो गया फिफ्टीन मिनट्स के लिए एक साइड से, तो मैं वन बाय वन विंग को आ, इसकी जो विंग की साइड है वो चेंज कर दूँगी। विंग की साइड वन बाय वन मैं चेंज कर रही हूँ और आप देख रहे हैं कितनी अच्छी सी इस, कितना अच्छा सा इसका कलर आया है। सारी विंग्स की साइड जो है वो चेंज हो गई है। और मैंने आ, सोचा मैं आपको दिखाऊं कि विंग्स की साइड मैंने चेंज कर लिया और अब मैं इसको दोबारा फिफ्टीन मिनट्स के लिए रखूँगी। फिफ्टीन मिनट्स के लिए अब दूसरी साइड रखूँगी क्या दूसरी जो ताकि दूसरी साइड भी है वो अच्छी तरीके से गल जाए। जब विंग्स ही अच्छी तरीके से गल जाएंगी, अच्छे से फ्राई हो जाएंगी, तो हमने इसको ऑयल से निकाल लेना है। ऑयल से हम निकालने से पहले चेक करेंगे कि विंग का आ, अच्छी तरीके से जो कलर है वो आ जाए, बहुत ज़्यादा लाइट ना हो और बहुत ज़्यादा डार्क ब्राउन भी ना हो। विंग्स आप देख रहे हैं ये फ्राई हो चुकी हैं। फिफ्टीन मिनट्स दूसरी वाली साइड को भी हो गया है। मैं अभी और चेक करूँगी कि दूसरी साइड लाइक जो इसकी साइड नीचे की तरफ है, मैं अभी इसको एक या दो विंग्स को देखूँगी उठा के कि कहीं वो लाइट तो नहीं है या बहुत ज़्यादा तो नहीं हो गई है, मुझे चेक करनी है इसको। अभी देखिए मैंने इसकी साइड चेंज किया तो आपको नज़र आ रहा है कि बहुत अच्छी तरीके से कुक हो गई है। जिस टाइम पे आपने विंग्स को डिश आउट करना है उससे एक मिनट पहले आपने फ्लेम को फुल कर देना है, ताकि जो हमने हल्की आंच में फ्राई की है तो एक मिनट के लिए मैं हाई फ्लेम का इसलिए आपको कह रही हूँ कि वो बहुत अच्छी तरीके से क्रिस्पी हो जाएंगी, लेकिन कोशिश आपने करना है कि बहुत ज़्यादा ना हो, मैक्सिमम एक से दो मिनट करें और उसके बाद उसको आप ऑयल से निकाल लें। ऑयल से मैंने निकाल लिया है विंग्स को। विंग की आप देख रहे हैं लोग के बहुत अच्छा सा कलर आ गया है। इसको मैंने निकाल के टिशू के ऊपर रखा है ताकि एक्स्ट्रा ऑयल जो है वो इसमें से ऑयल में जो सॉरी एक्स्ट्रा ऑयल है वो सारा टिशू की तरफ चला जाए। अब मैंने बनानी है सॉस और इसमें हम बफलो सॉस जो है वो ऐड करेंगे टू टेबल स्पून और इसमें जो हम गार्लिक इस्तेमाल करेंगे वो चॉप्ड होगा, पेस्ट नहीं होगा। इसमें हम इस्तेमाल करेंगे सोया सॉस टू टेबल स्पून और चिली सॉस टू टेबल स्पून। ये मैंने एक ही बाउल में ऐड कर दिया है और साथ में इसमें हम जो केचप इस्तेमाल करेंगे वो होगा फोर टेबल स्पून।
साथ में आपने बटर जो यूज़ करना है, जिसमें सॉस बनानी है, वो टू टेबल स्पून होगा। सफ़ेद तिल हैं, ये आप गार्निशिंग के टाइम पे इस्तेमाल करेंगे। और इसमें हनी जो ऐड करूँगी, वो भी होगा टू टेबल स्पून। तो सॉस बना लेते हैं अपनी। पैन में देगचे में या जिसमें भी आपने बनाना है, उसमें आप ऐड करेंगे बटर। बटर ऐड जो आपने टू टेबल स्पून लिया था, उसको ऐड करके आपने सौते करना है, उसको आपने पिघला लेना है। ये स्टेप सॉस बनाने वाला आपने बहुत ध्यान से देखना है। मैंने इसमें बिल्कुल भी वीडियो के चंक्स ऐड नहीं किए। ये मैंने वन गो में पूरी वीडियो शूट की है ताकि जब आप लोग सॉस बनाएं तो आपसे कोई भी स्टेप मिस ना हो। जब आप बेसिकली ये एक मेन चीज़ है, ये सॉस में जब आपने विंग्स को मिक्स करना है, मेन जो चीज़ है वो है ही यही कि जब आप रेस्टोरेंट में जाते हैं तो आपको जो टेस्ट चाहिए होता है वो आपने इस टाइम पे बहुत ध्यान रखना है। इस चीज़ को बनाते हुए आपको वो रेस्टोरेंट स्टाइल ही टेस्ट में मिलेगा। बटर को अच्छी तरीके से मैंने मेल्ट कर लिया। मेल्ट करने के बाद इसमें जो मेरे पास लहसुन था वो मैंने चॉप किया हुआ था, उसको मैं सौते करूँगी। इतना करना है कि एक से दो मिनट के लिए करना है। इसमें जो फ्लेम है, फ्लेम को आपने रखना है लो टू मीडियम। अब लो टू मीडियम में एक फ्लेम की आ, कह लें एक आंच की एक स्पेसिफिक होती है कि आपने लो टू मीडियम जितना रखा होता है कि वो मिक्स मीडियम सी आंच होती है, आपने उसे थोड़ी सी कम रखनी है। इसको मैं और अच्छी तरह एक्सप्लेन कर देती हूँ कि आप इसको दम वाली आंच से थोड़ी सी ज़्यादा तेज़ कर लें, थोड़ी सी तेज़, और उसमें आपने टू मिनट्स के लिए लहसुन को सौते करना है। अब लहसुन आपको शो हो रहा है वीडियो में कि किस तरीके से आपने इसका कलर चेंज नहीं करना। लाइट साइज़ को टू मिनट्स के लिए आपने सौते जब कर लिया तो इसमें आप चीज़ें ऐड करेंगे जो मैंने आपको ओवरव्यू देते हुए बताई थी। वन बाय वन हम सॉरी वन बाय वन वो हम इसमें सॉसेस ऐड करेंगे। जब हमारा लहसुन इसमें सौते हो जाएगा फिर इसमें इस टाइम पे मैं ऐड करूँगी केचप। केचप जो मैंने इस्तेमाल की थी, मैं रिपीट कर रही हूँ, मैंने फोर टेबल स्पून केचप ली थी, वो केचप मैं इसमें ऐड कर दूँगी। केचप इसमें अच्छे तरीके से ऐड करूँगी, जो बाउल में है वो सारी ऐड करूँगी। मैं आपको एक चीज़ बताना दरमियान में मैं भूल गई थी कि नमक इसमें आप ऐड नहीं करेंगे। ओवरव्यू के टाइम पे भी जो लोग देख रहे हो वो ये सोच रहे हो शायद मैंने नमक स्किप कर दिया है। नमक आपने ऐड नहीं करना ये सॉस बनाते हुए, क्योंकि हमने विंग्स की मैरिनेशन में भी नमक डाला था और ये जो सारी सॉसेज हैं इनमें भी नमक होता है। तो अगर आप इसमें नमक ऐड करेंगे तो नमक बहुत तेज़ हो जाएगा, तो आपने इसमें बिल्कुल नमक ऐड नहीं करना। मैंने केचप ऐड करने के बाद इसमें सोया सॉस और इसमें चिली सॉस ऐड कर दी है। मैंने इसमें बफलो सॉस ऐड की है, टू टेबल स्पून ऐड की है और इसके बाद मैं इसमें हनी ऐड करूँगी, वो भी मैं टू टेबल स्पून ही ऐड करूँगी। बफलो सॉस इसमें मैंने ऐड की है टू टेबल स्पून, मैं आपसे रिपीट कर रही हूँ। टू टेबल स्पून से आपने ज़्यादा इसको ऐड नहीं करनी क्योंकि हमने इसमें चिली सॉस भी डाली हुई है तो ये बहुत ज़्यादा स्पाइसी हो जाएंगे।
मैं आपको रिपीट कर रही हूँ कि सॉस को आपने ध्यान से देखना है, मैंने कोई भी चीज़ इसमें मिस नहीं की है। आपके सॉस का टेक्सचर सेम इसी तरह होना चाहिए जिस तरह वीडियो में शो हो रहा है, तभी आपको वही टेस्ट मिलेगा जो आप चाहते हैं। साइड में आप देख रहे हैं बटर की बबल्स आ रही हैं, इसमें जो सॉस है वो जो मैं सॉसेज ऐड कर रही हूँ वो मैं अभी इसमें मिक्स करूँगी। सेम इसी तरीके से आपने बनाना है जिस तरीके से मैं आपको वीडियो में दिखा रही हूँ। आपने इसकी मिक्सिंग अच्छी तरीके से करते हुए उस टाइम पे आपने जो आँच है चूल्हे की वो बहुत हल्की कर देनी है। आपने सॉस को बहुत ज़्यादा नहीं पकाना। जब आप बहुत ज़्यादा पकाएंगे तो वो थिक हो जाएगी, जलने का भी ख़तरा है। इसको आपने नॉर्मल सा पकाना है एक से दो मिनट के लिए, लाइट से उसमें बबल्स आ जाएँ, इस तरह का टेक्सचर आ जाए जिस तरीके का आपको वीडियो में शो हो रहा है। इस तरीके का जब इसमें टेक्सचर आ जाएगा तो उसके बाद आप इसमें विंग्स ऐड करेंगे। वन गो में भी ऐड कर सकते हैं आप विंग्स, लेकिन मैं वन बाय वन ऐड करके आपको इसलिए दिखा रही हूँ क्योंकि मेरी कोशिश होती है कि सीखने वालों के लिए हर चीज़ बहुत आसान हो और वो जो सारा मेथड है वो स्टेप बाय स्टेप सीख सकें, ईज़िली सीख सकें। विंग्स आपने इसमें वन बाय वन ऐड कर लेनी है। जो विंग्स आपकी सारी इसमें ऐड हो जाएंगी तो आप इसको सॉस के अंदर मिक्स कर लेंगे। मिक्सिंग आपने इतनी अच्छे तरीके से करनी है कि जो आपकी सॉस है उसकी कोटिंग बहुत अच्छी तरीके से हर एक पीस पर हो जाए। हर एक पीस पर जब आप इसकी कोटिंग कर लेंगे, मिक्सिंग कर लेंगे अच्छी तरीके से, उसके बाद आप इसको डिश आउट करेंगे और फिर इसकी गार्निशिंग करेंगे। यहाँ पर आप देख रहे हैं कि मैं इसकी मिक्सिंग किस तरीके से कर रही हूँ। आपने सेम इसी मेथड को, इसी प्रोसीजर को फॉलो करना है तो आपकी चीज़ बिल्कुल सेम इसी तरह बनेगी जिस तरीके से आप चाहते हैं। मिक्सिंग इसकी हो गई है। इस टाइम पे मैं इसको डिश आउट करके मैंने इसको गार्निश किया। ट्रे मैंने ट्रे में मैंने इसको डिश आउट कर लिया। अब आप देख लें माशाल्लाह ये कितना अच्छा लग रहा है और आप यकीन करें ये टेस्ट में भी बहुत अच्छा था। आप लोग भी ट्राई कीजिएगा और मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा कि आपको कैसी लगी। डिश आउट करने के बाद मैंने इसको तिल से और हरे प्याज से गार्निश कर लिया था। आपने कोशिश करना है हर एक स्टेप को प्रॉपर उसी तरीके से फॉलो करना है जिस तरीके से मैंने बनाया है और जिस तरीके से मैंने आपको सिखाया है। ट्राई करने के बाद ज़रूर आपने बताना है कि कैसा लगा है, कमेंट सेक्शन में बताइएगा। मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना प्लीज़ मत भूलिएगा। मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, मेरी वीडियोस को अपने फ्रेंड्स एंड फैमिली के साथ शेयर कीजिए। Thank you so very much for watching my video. जल्द एक न्यू और अच्छी और बहुत ही यमी सी रेसिपी के साथ मिलेंगे। टिल then ख्याल रखिए अपना बहुत ज़्यादा।
Stay happy, stay positive. अल्लाह हाफिज़।